सड़क परिवहन एवं राजवार्क मंजरी श्री मीधिन गड़करी ने कामगास नेहा मिलन के लिए मौयल बवन नागपुर को भेट दी इस अवसर पर मौयल कामगास संगठन और अन्य संगो के नीतुत्व में कर्मचारियों ने गड़करी जी को उदार उदर से पूरा समतन देने के लिए धन्यवार दिया जिनके कारण मौयल में सर्शोदित वेतन सम्जोता लागू हो सका इस वेतन सम्जोते से 5000 से अधिक कामगार लाबन विथ हुए है कर्मचारी संगों ने श्री ताना जी वनवे मनपा के पूर्वविपक्षी दर नेता के प्रती वीकूतत नितर व्यक्त की जिनोंने वेतन सम्जोते को लागू कोराने में सतत सहरूं दिया गड़करी ने अपने संबोधन में मौरिल के प्रदर्शन के प्रशंचा की और आववान किया कि देश में मैगनिस के आयात को कम करने के लिए ज्यादा से ज्यादा उत्पादन वुद्धी का प्रयास करें इस कार्यकर्म में मुख्य प्रबंदक निर्देशक और कमपनी के कार्यकारी निर्देशक उपस्ति थे मुक्य प्रबंदन निदेशक ने अपने सम्मोधन में कहा कि गड़कर जी सदे कमपनी के साथ खड़े रहे और छोटी बड़ी हरत्रकार की मदद की इसके लिए उनका आबार मान रहे है कार्यकरम का समापन निदेशक मानव संसादन श्रीमती उशा सिंग ने धन्यवाद ग्यापन से लिया उन्होंने कहा कि ये कार्यकरम और भी खास हो गया है क्योंकि कमपनी ने कुछ दिन पूर वही 22 जून 2022 को कमपनी का साथ वास्थापता दिवस मनाया मॉयल लिमिटेड भारत सरकार के इस पात मंसा लेके प्राशसनिक नियर्जन के तहट आने वाली एक अनुसुची ए मिनिरत नक्षिरेनी 1 CPSC है मॉयल देश में मैगनिस अयसकर की सबसे बड़ी उतपादक है ये महाराश्ट्र और मद्यप्रदेश राज में 11 खदानों का संचालं करती है मॉयल के पास देश के 34% मैगनिस अयसकर का भंडार है ये घरलू उतपादन में 45% योगदान दे रही है कमपणी का वित्तव वर्ष 24-25 तक लगबग दो गुना कर 25 लाख मेट्रिक टन करने का विजजन है मॉयल गुजरात राज्जर तता मद्यप्रदेश राजस्थान एवं ओरिशा राज्जु के अनिक शेत्र में कारोबार के अवसर रखाग खोज कर रही है